Hello and welcome back to our channel AK BUZZ और आप देख रहे हैं Munshi Ji Rapat Likh Lo.
Munshi Ji Rapat Likh Lo.
और आज हम जिस प्रोजेक्ट पर रपट लिख रहे हैं उसका नाम है Chakkar. लेकिन एक चीज़ जो मैं पहले कभी नहीं की, आज मैं करना चाहूँगा। देखिए जी, ईद का मौका है और हमारी फिल्में और ईद का एक बड़ा खूबसूरत बॉन्ड है और एक हमारी कह लीजिए कि ईद सेलिब्रेट करने के कल्चर में शामिल है। हम चाहते हैं हम ईद पे एक अच्छी भरपूर एंटरटेनमेंट वाली फिल्म देखें। इस फिल्म इस ईद पे पांच फिल्में आईं। बहुत सारे लोगों ने मुझसे सवाल पूछा कि कौन सी फिल्म देखें। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आज मैं आपको कह रहा हूं कि अगर आपने Chakkar नहीं देखी तो आप लोग अभी जाकर देखें। इससे पहले कि मैं इसके बारे में और बात मज़ीद इसकी तारीफ़ें करूं या बद तारीफ़ियाँ करूं, गुड पॉइंट्स निकालूं, बैड पॉइंट्स निकालूं, मेरा वर्डिक्ट सबसे पहला यही है कि आप लोग ज़रूर जाएं, क्योंकि हमारे कल्चर का पार्ट है, कह लीजिए कि हमारे एक नॉर्म बन चुकी है कि हम ईद पे फिल्में देखते हैं और दो साल बाद सिनेमाज में मूवीज़ आई हैं, तो आप लोग अगर सिनेमा में जाकर अपनी वो सिनेमा की वो जो क्रेविंग है ईद वाली वो ख़त्म करना चाहते हैं तो इन पांच फिल्मों में से जिस मूवी को मैं सबसे ज़्यादा तरजीह देना चाहता हूँ तो वो मूवी ये है Chakkar. तो ज़रूर जाएं और जाकर देखें Chakkar, और डिटेल बातें हम करते हैं इसके बाद। इस मूवी की कास्ट में शामिल हैं Neelum Muneer, ahsan Khan, Yasir Nawaz, Ali Hasan, Jawed Sheikh and Mahmood Aslam. और इसके अलावा हमें बेशुमार कैमियोज नजर आए जिनमें मौजूद हैं Danish Nawaz, Shamoon Abbasi, Shoaib Malik, Faisal Qureshi, Mohe Mirza, H S Y and Shehryar Munawar. इस फिल्म के डायरेक्टर हैं yasir nawaz. इससे पहले वो तीन फिल्में डायरेक्ट कर चुके हैं जिनमें शामिल हैं wrong number one, wrong number two और मेहरुनिसा मेहरुनिसा I love you. इस फिल्म के राइटर हैं ज़फ़र इमरान, जबकि स्क्रीन प्ले भी yasir nawaz ने ही दिया है। इस मूवी की Producer हैं nida yasir.
कौन साइन करेगा इसे? मूडी है, सनकी है, ओवर इमोशनल है।
इस मूवी के गुड पॉइंट्स और बैड पॉइंट्स को डिस्कस करने से पहले एक चीज़ मैं डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये है इस मूवी का नाम। जिसने भी इस मूवी का नाम रखा है आ, उसको काफ़ी तारीफ़ बनती है, क्योंकि जो फिल्म के करेक्टर्स और फिल्म की स्टोरी के एतबार से आ, बड़ा ही मौजू नाम है। आपको याद होगा जब हम मीनिंगफुल में Chakkar को डिस्कस करते थे तो हम कहते थे कि Chakkar की चीज़ें देख के चक्कर आ जाते हैं, आ, लेकिन जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको सही में चक्कर आएंगे। <laughs> आ, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जिस तरह से करेक्टर एक दूसरे को चक्कर देते हैं, very engaging screen play I must say. अब आ, और जो जो नाम है वो फिल्म के किरदारों और स्टोरी को शदीद कॉम्प्लीमेंट करता है। सो uh, नाम के एतबार से तो इस मूवी को मैं कहता हूँ फाइव स्टार्स ही देने चाहिए। तो अब हम चलते हैं प्रॉपर रिव्यू की तरफ। हमेशा की तरह हम पहले गुड पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे, फिर हम बैड पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज़ जो हम गुड और बैड से पहले डिस्कस करते हैं वो ये है कि मेरा जो रिव्यू है it's very subjective, ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के एतबार से है। हो सकता है मेरे गुड पॉइंट्स आपके लिए गुड पॉइंट्स ना हो और आपके या कह लीजिए कि गुड पॉइंट्स हो सकते हैं वो मेरे लिए बैड हों या मेरे बैड पॉइंट्स आपके बैड के साथ मैच ना करते हो। अगर आपने मूवी देखी है तो आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपके क्या गुड पॉइंट्स थे और क्या बैड पॉइंट्स थे और आपके क्या फीडबैक है इस मूवी से रिलेटेड। तो चलते हैं अपने सबसे पहले गुड पॉइंट की तरफ, जो कि है इस मूवी का सब्जेक्ट मैटर। जब से रिवाइवल आया है या जब से हम नई फिल्मों के बारे में डिस्कस करते हैं, पिछले 10-20 साल से हम देख रहे हैं कि हमारे पास सब्जेक्ट मैटर्स की बहुत लिमिटेशन है, बहुत कम डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे फिल्में बनती हैं। सो, इधर डायरेक्टर, राइटर या प्रोडक्शन टीम को एक आ, कह लीजिए कि तारीफ़ बनती है कि काफ़ी अरसे बाद हमें एक थ्रिलर मूवी नज़र आई और थ्रिलर सस्पेंस मूवी वो भी इस लेवल की कि आप एंड तक कह लीजिए कि मूवी के साथ कनेक्टेड रहते हैं। थोड़ा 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 सा प्रेडिक्टेबल प्लॉट है, लेकिन जो प्रेडिक्शन आपने की होती है उससे भी थोड़ी सी चीज़ें बरअक्स होके आपको नज़र आती हैं। प्रेडिक्शन आपकी ट्रू तो हो जाती है, लेकिन वो किस तरह से होती है वो थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल है। सो यस, सब्जेक्ट मैटर जो है वो हमारा पहला गुड पॉइंट है।
वैसे भाभी भी कुछ ऐसे ही है ना।
मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा। हम तुमसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते।
नेक्स्ट जो इसका मुझे गुड पॉइंट लगता है वो है इस मूवी का स्क्रीन प्ले। मैं हमेशा हमेशा ये कहता हूँ, Pakistani film industry, drama industry, जो भी कोई भी इंडस्ट्री उठा लें, आ, जो कि ये फिल्म्स वगैरह या जो कि ये कह लीजिए कि जहाँ पे ये एक्टिंग इन्वॉल्व होती है वहाँ, या जहाँ पे कहानी इन्वॉल्व होती है, मैं ये हमेशा कहता हूँ हमारी पाकिस्तानी कहानियाँ आज भी कह लीजिए कि सबसे ज़्यादा यूनिक और डिफरेंट होती हैं। और हाँ, कहानी ही पाकिस्तानी इंडस्ट्री का कह लीजिए कि एक बहुत बड़ा आ, एक बहुत कह लीजिए कि बहुत बड़ा पिलर है। आ, हमारी कहानियाँ कभी भी मैं कहता हूँ वीक नहीं होती। हमारी फिल्में या हमारे ड्रामे कहाँ जाके वीक होते हैं वो है उसकी स्क्रीन प्ले, स्क्रीन प्ले या उसकी कह लीजिए कि उसकी एग्जीक्यूशन। स्क्रीन प्ले मैं कहता हूँ ईद पे जितनी भी फिल्में आई हैं पांच, इस फिल्म से इस फिल्म से बेहतर किसी का भी नहीं है। इस फिल्म का स्क्रीन प्ले इतना इंगेजिंग है कि आपको हर सीन की रेलेवेंस नज़र आती है, आपको आने वाले सीन की एंटिसिपेशन रहती है और पीछे गुजरा सीन का अगले सीन से लिंक आपको नज़र आता है, कोई भी आपको इरेलीवेंट चीज़ें नज़र नहीं आती। सो, चूँकि yasir nawaz ने इसका स्क्रीन प्ले ख़ुद लिखा है तो उनके पास तीन फिल्मों का एक्सपीरियंस भी है आ, और उन्होंने अपने उस एक्सपीरियंस को बखूबी इस फिल्म में इस्तेमाल किया है। तो स्क्रीन प्ले जो है वो हमारा सेकंड गुड पॉइंट है।
हम दोनों की शक्लें आपस में इतनी मिलती हैं कि कोई नहीं पहचान सकेगा। कबीर को पता चल गया तो? कबीर यहाँ है ही नहीं।
थर्ड जो मुझे इसमें गुड पॉइंट लगता है वो है एक्टिंग।
एक्टिंग के आ, बात करें तो हमें मेजर मेजर रोल्स में नज़र आई नीलम, ahsan khan और yasir nawaz. लेकिन आ, इसके अलावा जो सपोर्टिंग में सबसे ज़्यादा जिसका मैं नाम यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा वो है अली हसन। एक एक करके सबकी बात कर लेते हैं। आ, यासिर ने तो अपना करेक्टर बहुत कह लीजिए कि अप्रोप्रिएट वे में निभाया है। आ, आपको उसमें बहुत ज़्यादा ओवर ड्रामेटिक एक्सप्रेशंस नहीं लगते, बड़े ही मौजू किस्म के स्क्रीन के एतबार से जो एक्टिंग होनी चाहिए ना, यासिर ने अपने करेक्टर को बखूबी निभाया है। अब हम बात करते हैं ahsan khan की। ahsan khan ने भी अपने करेक्टर को बड़ा आ, कह लीजिए कि अप्रोप्रिएटली निभाया है। नीलम का जो करेक्टर था वो मुझे थोड़ा सा ओवर ड्रामेटिक लगा, लेकिन it's okay, क्योंकि मैंने जैसे हमेशा मैं बात करता हूँ कि फ़िल्म का एक्सप्रेशन थोड़ा सा लाउड होता है, और क्योंकि ये हमारे जो एक्टर्स हैं वो सारा ड्रामा ड्रामा से आए हैं और ड्रामा से कह लीजिए कि उनकी ट्रेनिंग है सटल रिएक्शंस की, लेकिन जब उन्हें कहा जाता है आप थोड़ा ओवर करें तो उनके ओवर की अभी इतनी कह लीजिए कि एक्सपीरियंस नहीं है। मुझे नीलम का एक्सप्रेशन थोड़ा सा लाउड लगा, लेकिन एक बंदा जिसकी मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा तारीफ़ करना चाहता हूँ, from his body language to his appearance, उसका करेक्टर, उसका बोलने का तरीका, उसकी डायलॉग डिलीवरी, वो है अली हसन। इस इंसान ने अपने किसी भी सीन में अपना करेक्टर नहीं छोड़ा। उन्होंने अपनी आवाज़ को चेंज किया, अपने अपीयरेंस को चेंज किया, और जितनी खूबसूरती से उन्होंने अपने इस करेक्टर को निभाया है उतना खूबसूरत मैं कहता हूँ अभी रिसेंट टाइम्स में मैंने किसी को नहीं देखा। सो, अली हसन की बहुत ज़्यादा दाद बनती है। सो yes, जो हमारा थर्ड गुड पॉइंट है वो है इस मूवी में अदाकारों की एक्टिंग।
जान ले लूंगा इसकी, मैं बता रहा हूं मैं तुम्हें।
अरे जाओ जाओ, बहुत देखे जान लेने वाले।
फोर्थ जो चीज़ मुझे इस मूवी में अच्छी लगती है वो है इसकी रॉ लोकेशंस। मतलब रॉ लोकेशंस को ऐड करना मेरे लिए इसलिए मुनासिब लगा कि यूजुअली कहा यह जाता है कि फिल्म्स जो हैं उन पर उनके प्रॉपर सेट होने चाहिए, उनके प्रॉपर चीज़ें होनी चाहिए, लाइक लाइटिंग वाइटिंग ये वो, मतलब आपको आ, आपके बैकग्राउंड कितना इंगेजिंग है या कह लीजिए कि कितनी खूबसूरत सिनेमेटोग्राफी है और उसके एतबार से आपने क्या कॉस्ट्यूम्स वगैरह रखने हैं और क्या ये चीज़ें। सो, लेकिन इन्होंने इधर yasir nawaz ने इतना स्मार्टली खेला है कि उन्होंने कराची की इतनी रॉ लोकेशंस लगाई दिखाई हैं या इतने रॉ सेट्स दिखाए हैं जो कि काफ़ी रियलिस्टिक से लग रहे थे और बहुत ज़्यादा फिल्मी बहुत ज़्यादा फिल्मी आपको नहीं लग रहा था। कह लीजिए कि ये फिल्म जो कुछ लोगों की ये भी ख्वाहिश होती है ना कि वो फिल्म देखने जाएं तो जी ये रियलिटी बेस्ड होनी चाहिए, वो रियलिज़म उसमें शामिल होना चाहिए। तो वे, वैसे तो उनको सीधा सीधा जवाब ये देता है अगर आपको रियलिज़म ही चाहिए तो आप फिल्म देखने क्यों आ रहे हैं, लेकिन आ, फिर भी इस चीज़ का भी ख्याल yasir nawaz ने रखा कि लोकेशंस मुझे जो रॉ लोकेशंस कराची की दिखाई गई वो मुझे काफ़ी पसंद आई। सो मेरा जो कह लीजिए कि फोर्थ गुड पॉइंट है वो है उसकी रॉ लोकेशंस।
और तफ्तीश कर रही है।
हाई प्रोफाइल केस है, इसे मैं खुद देख रहा हूँ। कत्ल की रात।
अब हम बात करते हैं इसके बैड पॉइंट्स की। बैड पॉइंट्स बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं और बैड पॉइंट्स ऐसे भी नहीं हैं जिनकी बेसिस पे आप ये कह सकते हैं कि आप ये फिल्म नहीं देखेंगे। वो ऐसे भी हैं कि अगर इन पे थोड़ा सी तवज्जो दी जाती तो फिल्म का आउटपुट बहुत ज़्यादा निकल आता। आ, सबसे पहला जो मुझे इसमें बैड पॉइंट लगा वो था इस मूवी का म्यूज़िक। म्यूज़िक बैकग्राउंड भी और आ, गाने वगैरह भी। जो इस मूवी के गाने थे वो इस मूवी की कहानी को कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे। इवन जो इसका आ, वो जो एक आइटम सॉन्ग भी है उसको वो भी वेरी बैडली जो है उसको एग्जीक्यूट किया गया। मुझे तो आ, एक चीज़ और पूछनी है, आ, जो भी अगर कोई जानने वाला ये रिव्यू देख रहा है, क्या निगाह जी के अलावा इस इंडस्ट्री में कोई और कोरियोग्राफर नहीं है? मतलब आप आ, जाके देखें, जैसे मैं लाहौर की बात कर सकता हूँ, यहाँ पे दी कॉलोनी है, वहाँ पे इतने इंस्पायरिंग किस्म के कोरियोग्राफर्स हैं, आप उनको यूटिलाइज़ करें, कुछ वैरायटी लाएँ। क्योंकि मुझे वो डांस बिल्कुल पसंद नहीं आया और डांस जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी फिल्म के म्यूज़िक को हिट कराने में। तो यस, म्यूज़िक वाइज ये मूवी थोड़ी सी माठी है, लेकिन जब जैसे हमने बात की सस्पेंस मूवी है तो वहाँ पे कहाँ इतने गानों की ज़रूरत होती है। वो गाने भी जो इंक्लूड किए गए वो बस पब्लिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐड किए गए, लेकिन वो उन्होंने कहानी को ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट नहीं किया। और सेकंड जो बैकग्राउंड स्कोर की मैं बात करना चाहूँगा कि सस्पेंस मूवी में बहुत बड़ा हाथ उसको हिट करने में उसके बैकग्राउंड स्कोर का भी होता है। अगर बैकग्राउंड स्कोर को और ज़्यादा कह लीजिए कि थ्रिल बे थ्रिलर बेस बनाया जाता तो इस मूवी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ देने थे। सो, इस म्यूज़िक के डिपार्टमेंट में ये मूवी थोड़ी सी वीक थी।
मुस्कुरा के हाँ कह दे जरा।
सेकंड जो मेरा बैड पॉइंट है वो है इसका सेकंड हाफ। अच्छा, एक एक मैं आपको इंफॉर्मेशन बेस्ड बात भी होनी चाहिए। हमारे यहाँ इंडिया और पाकिस्तान में जो फिल्में लिखी जाती हैं उनके दो प्लॉट्स लिखे जाते हैं। प्लॉट्स कह लीजिए कि उनके दो इस तरह से आ, कहानी बिल्ड की जाती है कि एक कहानी होती है इंटरवल से पहले और एक कहानी होती है इंटरवल के बाद। इंटरवल से पहले आपको एक ऐसा पॉइंट छोड़ा जाता है कि जहाँ पे आपकी ऑडियंस जो है वो शशदर रह जाती है कि अब क्या होगा। और जहाँ जब मूवी का जो कह लीजिए कि जब जॉनरा ही सस्पेंस है तो फर्स्ट हाफ में जितना अच्छा बिल्टअप किया गया और जैसे एक इंटरवल आता है तो ऑडियंस टोटली हुक्ड हो जाती है ओवरऑल प्लॉट के साथ। मैंने ये रियल में जाके मैंने ऑडियंस को रियल में एक्सपीरियंस किया है, वो वाकई इंटरवल के वक्त थोड़ी सी सरप्राइज़ हो गई थी कि ये हुआ क्या है। आ, आ, तो लेकिन जब इंटरवल के बाद जैसे मैंने बात की कि हमारे यहाँ सेकंड जो प्लॉट लिखा जाता है इंटरवल के बाद वाला, उसको भी उतना इंगेजिंग बनाना चाहिए। आ, हमारी स्टोरी एक फ़्लो में नहीं आती, हमें कहानी में एक ब्रेक देना पड़ता है इंटरवल का। तो इंटरवल के बाद वाला जितना भी प्लॉट था वो थोड़ा सा स्ट्रेच्ड था, थोड़ा सा बोरिंग था, उसके सीन्स थोड़े और छोटे किए जा सकते थे, आ, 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 बहुत ज़्यादा ड्रैग्ड सीन थे। तो मुझे वो जो वो ड्रैग सीन थे वो थोड़े से इरिटेट कर रहे थे, क्योंकि आप क्योंकि एक सस्पेंस देख रहे हैं तो आपके एक अंदर एक बेचैनी होती है कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। जब आप ड्रैग सीन देखते हैं तो आपका कनेक्शन लूज़ होता है। सो अगर उन ड्रैग सीन को मूवी से एक्सक्लूड कर दिया जाता तो मूवी काफ़ी बेहतर हो सकती थी। तो ड्रैग सीन जो है वो मेरा सेकंड बैड पॉइंट है।
तुम क्या समझ रहे थे कि ज़ारा का कत्ल करके तुम बच निकलोगे?
ये झूठ है।
ये सच है, यही कातिल है मेरी बहन का।
थर्ड जो मेरा बैड पॉइंट है वो है इससे इसकी मार्केटिंग से रिलेटेड। इस मूवी को इतना प्रॉपरली मार्केट नहीं किया गया। इनफैक्ट जिसका ट्रेलर भी आया, जो उसमें पहला डायलॉग ऐड किया गया, वो भी जो था काफ़ी कह लीजिए कि वो हीरोइन मूवी का उठाया हुआ डायलॉग था। लेकिन आ, इसके अलावा इस फिल्म को इसकी मैंने इतनी ज़्यादा मार्केटिंग कैंपेन्स नहीं देखी, इसकी चीज़ें मतलब उस लेवल पे नहीं देखी जिस लेवल पे बाकी फिल्म्स की हो रही थी। अगर इस मूवी की प्रॉपर इन फैक्ट इस इसके साथ ही मैं एक चीज़ और इंक्लूड करना चाहूँगा कि जिस सिनेमा में भी मैंने देखी वहाँ पे भी इसके बड़े लिमिटेड से शोज़ थे, आ, क्योंकि इसकी मार्केटिंग इतनी ज़्यादा है नहीं, इतनी ज़्यादा लोगों को पता नहीं है इसके बारे में। आ, और इसके अलावा लाहौर में भी बड़े बड़े सिनेमाज में Chakkar को बहुत कम स्क्रीनिंग स्क्रीन टाइम दिया गया है, जो कि इसकी पुअर मार्केटिंग का नतीजा है। आ, मेरे ख्याल में yasir nawaz को चाहिए था, जो कि ऑलरेडी तीन मूवीज़ बना चुकी हैं, कि वो इसकी मार्केटिंग पे एक खसूसी कह लीजिए कि तवज्जो देते, क्योंकि अवेयरनेस अभी भी Chakkar से रिलेटेड किसी की भी नहीं है। इनफैक्ट जब हम मैं अपनी ज़ाती बात करूँ तो मैं सबसे ज़्यादा कह लीजिए कि मुझे उम्मीदें इसी मूवी से थी कि ये मूवी इतनी अच्छी नहीं होगी, क्योंकि इसके ट्रेलर आपको इतना एक्साइटिंग नहीं लगता, इसके गाने आपको इतने एक्साइटिंग नहीं लगते। आ, लेकिन देखें मतलब इवेंचुअली सबसे अच्छी मूवी यही निकली। सो मार्केटिंग पे तवज्जो देनी चाहिए थी तो ये मूवी बहुत बेहतर हो सकती थी। सो, ये था हमारा Chakkar से रिलेटेड रिव्यू। आई होप आपको पसंद आया हो। बाकी रिकमेंडेशन तो मैं आपको मूवी के आ, इस वीडियो के स्टार्ट में भी कह कह चुका हूँ कि आपने अगर नहीं देखी तो जाके ज़रूर देखें। और अगर मैं इस मूवी को रेट करना चाहूँ तो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा फोर स्टार्स आउट ऑफ फाइव।
की रोटियां, क्योंकि आ गया है मुंडा सियालकोटिया।
बाबा जी सियालकोट।
मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफ़िज़।
Munshi Ji Rapat Likh Lo.